कला के विद्यार्थियों, राजकीय महाविद्यालय किशनगढ़ से मैं डॉक्टर पवन जांगिड़। विद्यार्थियों, आज हम राजस्थान के यथार्थवादी चित्रकार भूर सिंह जी शेखावत के कृतित्व एवं व्यक्तित्व के बारे में विस्तार से अध्ययन एवं चर्चा करेंगे। विद्यार्थियों, राजस्थान में कुछ ऐसे कलाकार हैं चित्रकला के क्षेत्र में जिन्होंने प्रसिद्धि प्राप्त की है। उन्हीं में से भूर सिंह जी शेखावत भी एक ऐसे कलाकार हैं जिन्होंने राजस्थान में यथार्थवादी चित्रकला के क्षेत्र में काफ़ी कार्य किया है। इनका सृजन राजस्थान के जनजीवन के अनेक चित्र उपस्थित करता है। इन्होंने राजस्थान के सामाजिक जीवन को गहराई से देखा और उनको अपने रेखा चित्रों व चित्रों के माध्यम से अध्ययन करते हुए इन्होंने अभिव्यक्ति प्रदान की। विद्यार्थियों, भूर सिंह जी शेखावत का जन्म राजस्थान के बीकानेर जिले के धुंधलिया गांव में मध्यवर्गीय राजपूत परिवार में 8 फरवरी 1914 ईस्वी को हुआ और इनकी प्रारंभिक शिक्षा पिलानी शहर में हुई। बिड़ला परिवार द्वारा इनको छात्रवृत्ति प्रदान की गई और छात्रवृत्ति प्राप्त होने के पश्चात इन्होंने मुंबई के जेजे स्कूल ऑफ आर्ट्स में कला शिक्षा में पाँच वर्षीय डिप्लोमा प्राप्त किया और डिप्लोमा प्राप्त करने के पश्चात वापस उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी में पिलानी चले आए और पिलानी के बिड़ला स्कूल में कला अध्यापक के रूप में इन्होंने कार्य किया। यहीं पर इन्होंने एक आर्ट क्लब की स्थापना करी और उस आर्ट क्लब में बहुत से चित्रकार, चित्रकारों ने शिक्षा प्राप्त की, जैसे श्री कृपाल सिंह जी शेखावत, कुंवर संग्राम सिंह, रामनिवास वर्मा, गंगा प्रसाद शारदा, केशव देव, आर डी पारिक, मातूराम वर्मा जैसे प्रख्यात कलाकारों ने इस आर्ट क्लब तथा भूर सिंह के मार्ग निर्देशन में अपनी कला को संवारते हुए ख्याति प्राप्त की।
भूर सिंह जी शेखावत चित्रकला का निरंतर अभ्यास करने वाले राजस्थान के प्राय प्रथम चित्रकार थे, जिन्होंने अपने यथार्थवादी चित्रों में, ध्यान देना, इन्होंने अधिकांश जो चित्र बनाए यथार्थवादी शैली में बनाए हैं। इन्होंने अपने यथार्थवादी चित्रों में राजस्थान के जनजीवन की दैनंदिन गतिविधियों को चित्रित किया। अत्यंत सादगी के साथ उनको प्रमुखता दी। राज्य के लोक जीवन की जितनी सफल और प्रभावपूर्ण अभिव्यक्ति इनके चित्रों में हुई, उतनी हम अन्य किसी चित्रकार में नहीं देख पाते। भूर सिंह जी शेखावत ने देश की महान विभूतियों के अनेक चित्र बनाए। भूर सिंह जी विचारधारा से महात्मा गांधी के अनुयायी थे। देश प्रेम और देशभक्ति के सुसंस्कारों ने इन्हें राष्ट्र को गौरव गौरव दिलाने वाले महान विभूतियों के दर्शन, उनके विचार सुनने तथा उन्हें रेखाबद्ध किए जाने के लिए प्रेरित किया। गांधी जी, पटेल, नेहरू जी, आसफ अली, बिरला जी, जमनालाल बजाज, बलदेव प्रसाद बजाज, माउंटबेटन, डॉक्टर राधाकृष्णन तथा बहुत से देशभक्तों एवं स्वतंत्रता संग्राम से जुड़ी विभूतियों को इन्होंने रेखांकित किया और उनके व्यक्ति चित्र बनाए। व्यक्ति चित्रण करना तो इनके लिए इनके लिए क्षणों का काम था, अर्थात बहुत कम समय में ये तुरंत प्रभाव से व्यक्ति चित्र अंकित कर देते थे। सीधे साधे निराभिमान व्यक्तित्व के धनी भूर सिंह शेखावत बापू महात्मा गांधी से अत्यधिक प्रभावित थे तथा उनके विचारों के सच्चे समर्थक भी थे। इन्होंने बापू की सादगी व विचारधारा को अपने जीवन व्यवहार में अपनाया। सन उन्नीस सौ उनचालीस ईस्वी में इन्हें एक माह तक बापू के सानिध्य में रहने का सौभाग्य प्राप्त हुआ था और उनकी प्रतिदिन की दिन, दिनचर्या को चित्र एवं रेखाबद्ध करने का इनको अवसर मिला। इन्होंने बापू के दैनिक जीवन के नाना रेखा चित्र बनाए थे, जो काफ़ी तादाद में बिरला जी के पास संरक्षित हैं। तो इस प्रकार इन्होंने देश की महान विभूतियों के बहुत से चित्र बनाए।
इसके अलावा ग्रामीण जन जीवन से सरोबार इनके चित्र देखे जा सकते हैं। ग्रामीण चित्रांकन में भूर सिंह जी को आशातीत सफलता मिली। इनके चित्र काल्पनिक जगत के मानचित्र नहीं हैं, अपितु दृश्य जगत के जीते जागते चेतन प्राणी हैं। बिल्कुल सीधे साधे ग्रामीण जनजीवन के इन्होंने बहुत ही बहुत से चित्र बनाए। राजस्थान के गांव-गांव में घूमते रहे और वहाँ के जीवन का इन्होंने गहराई से अध्ययन किया। और यही कारण है कि जवाहरलाल नेहरू ने इनके लिए कहा कि भूर सिंह जी के चित्रों की आत्मा बोलती है। इनके चित्रों को देखने से आपकी पार की कला दृष्टि तथा विषय संयोजन का अच्छा परिचय मिलता है। इन्होंने अपनी विशिष्ट यथार्थवादी शैली में चित्र बनाए। इनके चित्रों में सदा आकृतियों का अनुपात, रंग संयोजन और मनोमुग्धकारी रेखांकन अपने आंचलिक वातावरण के साथ मुखर हो उठता है। निरंतर साधना रह साधनारत रहकर जिन चित्रों का इन्होंने सर्जन किया वे इतने सजीव और आकर्षक बन पड़े हैं कि देखने वाले को एक बार में ऐसा लगता है कि यह वास्तविक दृश्य देख रहे हों। शेखावत जी ने विभिन्न वर्गों और व्यवसाय के नर नारियों का सूक्ष्म अध्ययन करके कार्यरत स्त्री पुरुषों को अपने चित्रों का विषय बनाया। इनके कुछ प्रसिद्ध चित्रों के नाम हैं, जैसे आरा चलाते हुए खाती, वृद्ध बुनकर, छुरी चलाते लोहार, चरखा कातती स्त्री, सौदा करते ग्रामीण नर नारी, सब्जी बेचती हुई मालिन, चक्की पीसती महिला, जुलाहा, राजपूत व्यक्ति किसान आदि इस प्रकार इनके कुछ चित्रों के नाम हैं। प्रकृति परिवेश के अंकन में भी राजस्थान और विशेषतः पिलानी के आसपास का परिवेश इनके चित्रों में देखा जा सकता है। इनकी रुचि विभिन्न विधाओं में रही, जैसे फ्रेस्को म्यूरल की इन्होंने उस तकनीक की शिक्षा प्राप्त की, उसका प्रशिक्षण प्राप्त किया और तकनीक, फ्रेस्को तकनीक को जानने के पश्चात इन्होंने दिल्ली, मथुरा, पटना के बिड़ला मंदिरों की दीवारों को चित्रित किया।
भूर सिंह शेखावत के चित्रांकन में एक विशेष आकर्षण है। शुरू में इन्होंने चित्रों में जल रंगों का प्रयोग किया, लेकिन बाद में इन्होंने तेल रंगों का प्रयोग भी किया और तेल रंगों का प्रयोग करते हुए पेच अर्थात आघात पद्धति से भी इन्होंने चित्र बनाए। प्रभाववादी रंग योजना एवं प्रयोग विधि को अपनाकर तत्कालीन पारंपरिक सपाट रंग प्रयोग की परंपरा को इन्होंने तोड़ा और इन्होंने पेच लगाने की पद्धति को अपनाया। छाया प्रकाश दर्शाने में इनकी रंग इनके रंग प्रयोग शैली कहीं भी अटकी नहीं। तूलिका का मुक्त प्रवाह एवं कलाकार की विश्वसनीयता तथा अद्भुत क्षमता का समन्वय इनमें दृष्टिगोचर होता है। इस प्रकार इन्होंने अपने चित्रों को विभिन्न माध्यमों जैसे जल रंग, पोस्टर रंग, ऑयल कलर, पेस्टल, पेंसिल इन सब में चित्रित किया। इसके अलावा भूर सिंह जी एक कवि हृदय वाले व्यक्ति रहे हैं। चित्राकृतियों की ही भांति इनकी कविताएँ अधखुले पृष्ठों का अभिलेखन प्रस्तुत करती हैं। इनकी सर्वाधिक भावभीनी कविता साँझ की करुण विदाई कही जा सकती है। देश की पत्र पत्रिकाओं में इनकी चर्चा होती रही। समय समय पर इनके अन्य चित्रों ने भी देश की विभिन्न पत्र पत्रिकाओं में स्थान पाया, जिनसे जन जन के हृदय में इनकी विशिष्ट आंचलिक शैली की धाक जमी। सभी कला समीक्षकों ने भूर सिंह जी शेखावत के चित्रों की प्रशंसा की है। भारत ही नहीं, विदेशों तक उनकी ख्याति पहुँची। उन्नीस सौ बासठ ईस्वी में रूस की कला अकादमी के अध्यक्ष गेर सेमोर ने रूस में प्रदर्शित भूर सिंह जी के चित्रों चित्रों की प्रदर्शनी को देखकर कहा कि भूर सिंह के रंगों व रेखाओं में वह क्षमता है जो अमूर्त को मूर्त बनाती है तथा जीवनहीन को प्राणवान। इनके चित्रों की प्रदर्शनियाँ देश विदेश, राजस्थान में अजमेर, पिलानी तथा उसके बाहर दिल्ली, मुंबई और कोलकाता आदि शहरों में भी हुई। इन्होंने जीवन की अल्पायु में राजस्थान की संस्कृति को देश विदेशों तक कला प्रदर्शनियाँ आयोजित कर परिचित करवाया। इनकी कृतियाँ देश विदेश की कला दीर्घाओं, संग्रहालयों तथा निजी संग्रहों में आज भी सुरक्षित हैं। पंद्रह मार्च सन उन्नीस सौ छियासठ ईस्वी के दिन श्री भूर सिंह जी शेखावत की मृत्यु हुई।
इनकी असामयिक निधन से कला जगत में क्षति हुई, परंतु कलाकारों की सर्जन की प्रेरणा देने वाले और उनके सैकड़ों चित्र आज भी उनकी धरोहर के रूप में हमारे बीच हैं। इनके चित्र ही आपके प्रेरणादायी व्यक्तित्व के परिचायक हैं। इस प्रकार विद्यार्थियों, यह एक ऐसा कलाकार रहा जिसने राजस्थान में यथार्थवादी चित्रकला के क्षेत्र में एक स्तंभ के रूप में जाना जाता है। राजस्थानी जनजीवन का अध्ययन किया और बहुत से रेखा चित्र चित्र बनाए। देश की महान विभूतियों के चित्र इन्होंने चित्रित किए। सीधे साधे ग्रामीण जनजीवन से, दैनिक जीवन से संबंधित चित्र बनाए। विभिन्न विधाओं में इनकी रुचि रही। कवियों की भांति कवि हृदय थे। देश की देश विदेशों की पत्र पत्रिकाओं में इनकी चर्चा होती रही। अनेक प्रदर्शनियां इन्होंने आयोजित की। इस प्रकार भूरसिंह जी शेखावत का कृतित्व एवं व्यक्तित्व रहा। धन्यवाद।